हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है trusthi ka kitchen's में। तो फ्रेंड्स, आज हम आपके बालों के लिए इतनी ज़्यादा पावरफुल Remedy लेके आए हैं, जो कि फ्रेंड्स इस Remedy को आप कंटिन्यू अप्लाई कर लोगे तो आपके बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा स्पीड से बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। और अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ रहे हैं वो भी झड़ना तुरंत रुक जाएंगे। इतनी ज़्यादा पावरफुल Remedy है। तो चलिए फ्रेंड्स, Remedy को स्टार्ट कर लेते हैं। चैनल पर पहली बार आए हैं फ्रेंड्स तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। और अपने फ्रेंड और अपनी फैमिली के साथ इस Remedy को शेयर ज़रूर कीजिए। तो फ्रेंड्स, Remedy को बनाने के लिए हमें लेना है आंवले। तो फ्रेंड्स, ताज़े ताज़े आंवले आ रहे हैं, इसका उपयोग हम हमारे बालों में कर लेंगे तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग रहेंगे, बहुत ही ज़्यादा लंबे होंगे और झड़ना टूटना बिल्कुल से बंद हो जाएगा। और फ्रेंड्स, सर्दियों में आंवला किसी न किसी रूप में हमें लेना चाहिए। आंवले का जूस बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहता है, बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है, हमारे बालों की लेंथ को बढ़ाने का काम करता है। ये स्पीड से हमारे बालों की लेंथ को बढ़ाना स्टार्ट कर देता है और हमारे बालों को झड़ने से बिल्कुल तुरंत रोक देता है। और ये नेचुरल तरीके से हमारे बालों को ब्लैक भी रखता है। आंवले में विटामिन सी पाए जाने के कारण हमें हमारे चेहरे पर भी इसको लगाना चाहिए, हमारे बालों को भी धोना चाहिए। और हम अगर इसको जूस में यूज़ करते हैं, जैसे हम गाजर और आंवला का जूस पीते हैं, तो इससे फ्रेंड्स हमारी आंखों की रोशनी अच्छी रहती है, हमारे चेहरे पर दाग धब्बे होती है, फुंसियाँ होती हैं, वो सब क्लीन हो जाती हैं। और ये हमारे जो खून होता है उन खून को साफ़ करता है। तो फ्रेंड्स, आंवले का जूस हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है पीना और इसको अपने हमें हमारे बालों पर भी लगा सकती है इसका जूस, जिससे हमारे बाल स्ट्रॉन्ग रहते हैं, लंबे रहते हैं और ब्लैक भी होने लग जाते हैं अगर आप इसको कंटिन्यू लगाए रखते हैं तो। देखिए फ्रेंड्स, कोई भी घरेलू जो नुस्खा होता है हम इसको कंटिन्यू अप्लाई करेंगे तो ये हमारे Remedy हंड्रेड परसेंट हमारे जो हेयर के ऊपर वर्क करेगी। अगर हम इसको एक दो बार लगाकर छोड़ देते हैं तो ये वर्क नहीं करेगी। और साथ ही में फ्रेंड्स हम लेंगे आधा इंच अदरक का टुकड़ा, क्योंकि फ्रेंड्स अदरक इतनी सारी हमारे बालों के लिए पावरफुल होती है, इसमें इतने सारे न्यूट्रिशन पाए जाते हैं कि हमारे बालों को दोबारा से रीग्रोथ होने में बहुत ही ज़्यादा मदद करती हैं। तो फ्रेंड्स हमें आंवला और अदरक को इस तरीके से घिस लेना है कद्दूकस से। और फ्रेंड्स इतना काम होने के बाद हमें लेना है खलबट्टा, और खलबट्टे के साथ ही हम लेंगे एलोवेरा। एलोवेरा को हमें कट कर लेना है। तो फ्रेंड्स जो हमारे पास जो ताज़ा एलोवेरा होते हैं उसका हमें यूज़ करना है। फ्रेंड्स एलोवेरा से हमारे बालों में बहुत ही अच्छी सी शाइनिंग रहती है। और इसके साथ फ्रेंड्स हम लेंगे करी पत्ते। इसको फ्रेंड्स कई जगह मीठा नीम भी बोलते हैं। इससे हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और मजबूत रहते हैं। अब हम लेंगे इस खलबट्टे से इस तरीके से इसको कूट कर बिल्कुल बारीक बना लेते हैं और इसका जूस निकाल लेंगे। इसको चाहे तो आप मिक्सी के अंदर भी पीस सकते हैं।
जैसे आपको आसान लगे वैसे आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, इसका हमने इसको भी पीस लिए हैं। अब हम लेंगे एक बाउल, बाउल के ऊपर रख देंगे कपड़ा। आप कोई भी कॉटन और मलमल का कपड़ा रख सकते हो जिससे हमारे जो हम इसको Remedy को छनते हैं वो आसानी से छन जाए। और बाउल के ऊपर कपड़ा रखने के बाद फ्रेंड्स हम अब रखेंगे इसमें आंवला और जो अदरक हमने घिसा था तो उसको हम इसमें डाल देते हैं इस कपड़े के अंदर। और इसके साथ ही हम डाल देंगे एलोवेरा और करी पत्ते का जो हम कूट कर पेस्ट बनाया था। तो इन चारों चीज़ों को एक कपड़े से हम छन लेते हैं। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये Remedy आपके बालों के लिए इतनी पावरफुल है, आपके बालों को इतना अच्छे से वर्क करेगी आपके बालों के ऊपर कि आपके बाल जो झड़ते टूटते हैं वो बिल्कुल से बंद हो जाएंगे और आपके बाल स्ट्रॉन्ग और मजबूत रहेंगे। तो फ्रेंड्स, हमें इस कपड़े को चारों तरफ से अच्छे से हमें इसको इस तरीके से पकड़ना है और अपने फिंगर्स को इसको घुमाते रहना है अपने फिंगर से। और ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से इसका जो जितना भी इसका जूस है वो अच्छे से निकल कर तैयार हो जाएगा। और अब इस जूस को हम यानी इस Remedy को हम हमारे बालों में अप्लाई करेंगे तो हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होने वाले हैं, हमारे बाल बहुत ही ज़्यादा मजबूत रहेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, हमें इस तरीके से इसका जूस ले लेना है और अब इसके अंदर हम मिलाएंगे तेल। अगर आप नारियल का तेल यूज़ करते हो या फिर कोई और तेल यूज़ करते हो तो आप डाल सकते हो, पर सबसे फ्रेंड्स बेस्ट तेल यही रहता है, सरसों का तेल, मस्टर्ड ऑयल। क्योंकि फ्रेंड्स हम हमेशा हमारे बालों में तेल नहीं लगाते, अगर आप लगाते हो तो वो वाला तेल आप इसमें डाल सकते हो। जिस दिन हम धोते हैं उससे एक दिन पहले हमें रात को इस Remedy का इस्तेमाल करना है हमारे बालों पर। और नेक्स्ट दिन हमें आप जो भी आपका फेवरेट शैम्पू हो उस शैम्पू से अपने बालों को क्लीन कर लेना, या फिर आप रात भर नहीं रख सकते तो आधे घंटे पहले इस Remedy को अपने बालों में अप्लाई कर लेना। और फ्रेंड्स आपको बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। आपकी ये Remedy आपके बालों पर हंड्रेड परसेंट वर्क करेगी। आप इस Remedy को यूज़ करके ज़रूर देखिए, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमें इस तरीके से अच्छे से इस चम्मच को मिक्स कर लेना है और मिक्स करने के बाद हमें अंगुलियों की सहायता से हमें हमारे बालों की जड़ों से लंबाई तक हमें लगाना है। और उसके बाद हमें बालों को चोटी या फिर आप जूड़ा बनाकर रखते हो वैसे रख लेना है और नेक्स्ट दिन हमें धो लेना है। I hope कि Remedy आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। अगर आपको फ्रेंड्स पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलती है नेक्स्ट वीडियो में। Thank.